Hello, hi, good morning, बहुत बहुत स्वागत। कैसे हो? आइए, स्वागत है आप सभी का। और आ, हम लोग आपकी जो आगामी एमटीएस परीक्षा चल रही है इसमें हर एग्जाम में एक ना एक प्रश्न जो है यार वो डांस से आ रहा है। और साहब कल तो तीन प्रश्न आए डांस से। कल के पेपर को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि कल के पेपर में यार, कल एमटीएस के पेपर में <clears throat> तीन क्वेश्चन डांस से आए हैं। Three questions came from dance. सिर्फ तीन के तीन सवाल जो हैं वो नृत्य से आए हैं। ये नृत्य सेक्शन से, या फिर अगर मैं बात करूं अंग्रेजी में कहूं तो डांस से यार तीन प्रश्न आए हैं। उसके पहले वाली शिफ्ट में दो प्रश्न आए हैं, शुरुआत की शिफ्ट में एक प्रश्न आया था। अब हर एक शिफ्ट में दो प्रश्न या तीन प्रश्न, दो प्रश्न या तीन प्रश्न, ये हर एक शिफ्ट में आ रहे हैं। तो यार इसीलिए इस क्लास में हम क्या करेंगे, एक ही क्लास में मैं आपको डांस पूरा खत्म करा दूंगा। जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न डांस से पूछे जाते हैं वो सारे के सारे प्रश्न मैं ये यहां पर करा दूंगा। हालांकि ये क्लास मैं आपको सीएचएसएल के टाइम पर भी करा चुका हूं, एक डांस की एक क्लास जब आपका सीएचएसएल आ रहा था तब भी करा चुका हूं। और एक एक उस क्लास के बाद एक एक शिफ्ट में छह छह सात सात सवाल सिर्फ एक क्लास से फंसे थे यार। तो आप इसका इंपॉर्टेंस समझ रहे हैं किस लेवल पर इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। आइए अब देखिएगा, तो अब हम लोग इसीलिए क्या करेंगे, बस थोड़ा सा आवाज हल्की रखूंगा अभी, क्योंकि अभी लेकिन पहले चीज तो यार आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने यार कल मुझे रेस्ट करने दिया और इस कारण से हम जो है लगभग 50% तक तो हम एक ही दिन में सही आ गया मेरा मैक्सिमम चीजें, तो बाकी धीमे धीमे होता रहेगा अपना आराम से। तो हम क्लास को शुरू करते हैं और आप लोग नोट्स, क्या मैं आपको नोट्स बनाते रहना, लेकिन मैं आपको यहीं पर याद करवा दूंगा पूरा डांस फॉर्म। मेरी क्लास खत्म होते होते आपको सारी डांस फॉर्म आपको याद हो जाएंगी। और अगर एग्जाम में डांस फॉर्म होती है तो 99% चांसेस ये हैं कि आपको इस क्लास से प्रश्न आपको जरूर से मिलेगा, मतलब मिलेगा ही मिलेगा आपको इस क्लास से प्रश्न। अगर एक डांस का क्वेश्चन आया तो यहां से आपको मिलेगा, ठीक। आइए शुरुआत करते हैं। <clears throat> देखो शुरुआत करते हैं यार कि भाई देखिए कथकली नृत्य की बात कर रहे हैं। कथकली नृत्य किस राज्य में प्रसिद्ध नृत्य है? कौन से राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है जिसका की नाम है कथकली? आंसर्स आप लोग देंगे और उसके बाद उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं दूंगा। हर आंसर का डिटेल एक्सप्लेनेशन जो है ये आपको मैं दूंगा। एक मिनट रुकिए जरा, आपका कमेंट सेक्शन ओपन कर लूं पहले मैं। सामने कमेंट सेक्शन आपका आ गया, ठीक है। तो यार ये देखिए ये कहां पर करा जाता है, कथकली किस जगह पर किया जाता है। देखो कथकली काहे से बना है पहले ये समझो। किसी भी नृत्य को अगर याद करना है तो कभी भी रटो मत उसको, उसको समझो कि यार वो अगर उसको ऐसा बोला जा रहा है तो आखिरकार क्यों बोला जा रहा है, ये समझते हैं। देखो कथकली नृत्य की अगर मैं बात करूं तो ये दो शब्द से बना हुआ है, कथा और कली, कथा और कली, इन दो शब्दों से बना है आपका कथकली। तो कथा शब्द का अर्थ क्या होता है? कथा शब्द का अर्थ होता है कहानी और कली शब्द का अर्थ होता है नाटक। माने कथा शब्द का अर्थ होता है कहानी। जब आप कभी कहानी वाचते हो, यानी कहानी जब आप सुनाते हो, उसका वर्णन करते हो, और कली का मतलब होता है क्या? कली का मतलब होता है नाटक। यानी इसका मतलब क्या हो गया, ये एक ऐसा नृत्य है जिसमें जो पुरानी एंशिएंट हिस्ट्री की जो हमारी कहानियां हैं उनको नाटक के रूप में दर्शाया जाता है। नाटक के रूप में दर्शाया जाता है एंशिएंट हिस्ट्री की कहानियों को, प्राचीन इतिहास की कहानियों को नाटक के रूप में इसमें दर्शाते हैं। तो कहां पर होता है ये? कथकली होता है केरला में, यानी केरल राज्य में आपका कथकली का नृत्य परफॉर्म किया जाता है। शाबाश, सबको याद रहेगा ना कैसे कैसे है ये। तो कहां पर आपका कोचीन हो गया, मालाबार कोस्ट हो गया, केरला हो गया, इन सब जगह के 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 इन सब जगह कथकली नृत्य पर आ, ये प्रस्तुत किया जाता है। कहानी एक नाटक, एक कहानी है जो कि नाटक के रूप में दिखाई जाती है। इस प्रकार से इसकी वेशभूषा होती है कथकली की। आइए और आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहां पर आएंगे। देखिए कथक, अब देखो कंफ्यूजन होता है कथकली और कथक। तो कथक की अगर मैं बात करूं तो यार ये शुरुआत इंडिया में अगर मैं बात करूं तो इसकी शुरुआत किससे करी जाती है? कथकली बोलिएगा। चलिए शाबाश, ठीक है। देखिए इसका मतलब क्या है, इसको शुरुआत तो देखो देखो बहुत पहले ये हो चुकी थी, मुगल काल में ही इसकी शुरुआत हो चुकी थी। और कथक का मतलब यार इसमें भी क्या करा जाता है, इसकी जो शुरुआत हुई थी ये कथा के अंत में प्रस्तुत किया जाता था। जब कहीं पर कथा होती थी तो कथा के बाद में या कभी भी ईश्वर को याद किया जाता था, उसके बाद में ईश्वर को ये नृत्य समर्पित किया जाता था। ईश्वर के लिए इस नृत्य को समर्पण भाव से इसको प्रस्तुत करती थी मंदिर की जो नृत्यांगनाएं होती थी या फिर देवदासी जिनको बोलते हैं, जो कि जो कभी शादी नहीं करती थी, हमेशा अपने आप को अपना पूरा जीवन जो है वो भगवान को, ईश्वर को सौंपती थी। तो ये कथक होता था, इसमें भी कथा का आ, मंचन किया जाता है। ये आपको याद होगा अवध के आखिरी नवाब थे नवाब वाजिद अली शाह, उनके टाइम पर भी ये बहुत ज्यादा होता था। और लेकिन इसको एक इंटरनेशनल लेवल पे ख्याति पहुंचाने का जो कार्य है वो किसने किया था? बिंदादीन महाराज ने किया था। बिंदादीन महाराज कथक को इंटरनेशनल पहचान दिलाने के लिए जाने जाते हैं। ये कहां पर परफॉर्म किया जाता है? कथक का जो नृत्य है ये उत्तर भारत में। उत्तर भारत का मतलब क्या हो गया कि यार ये नॉर्दर्न इंडिया में यानी कि नॉर्थ इंडिया में इस नृत्य को परफॉर्म किया जाता है। स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो यूपी का एरिया हो गया, यूपी हो गया, बिहार हो गया, इस साइड का जो एरिया है, नॉर्थ इंडिया जो है, हरियाणा हो गया, इन साइड के एरिया में इसको परफॉर्म किया जाता है कथक को। चलिए बढ़ा जाए आगे, अभी तक सारी बात क्लियर है? शाबाश यार, वेरी गुड। हाँ हाँ, अरे एकदम यूपी का है, हम कहां मना कर रहे हैं भाई, बिल्कुल।
चलिए सर, पूरे भारत में कौन सा त्योहार मनाया जाता है? यार ये वी आर लैंड, पूरे भारत में अगर मैं बात करूं कौन सा त्योहार मनाया जाता है तो 26 जनवरी, 15 अगस्त, ये वो त्योहार है जो पूरा भारत मिलकर के मनाता है। 2 अक्टूबर पूरा भारत हर्षोल्लास के साथ में ये त्योहार मनाता है। ये तीन त्योहार ऐसे हैं, 26 जनवरी, 15 अगस्त और 2 अक्टूबर। आइए इनमें से ये बताइए, इनमें से किसका संबंध जो है वो मणिपुरी नृत्य से है? देखो मणिपुर की अगर मैं बात करूं तो मणिपुर राज्य कहां पर पड़ता है? मणिपुर राज्य आपका किधर पर आएगा? सबसे किनारे का राज्य होता है। दो राज्य ऐसे होते हैं हिंदुस्तान में जो कि नॉर्थ ईस्ट में एकदम यहां पर आता है नागालैंड, यहां पर आता है नागालैंड और उसके नीचे यहां पर आता है मणिपुर। ये सबसे कोने के राज्य होते हैं। ये म्यांमार से अपनी बॉर्डर को टच करते हैं, म्यांमार इनके बॉर्डर को टच करता है। तो मणिपुर में जो है तीन बहनें हैं, चार बहनें हैं बेसिकली। इनका नाम होता है, शाबाश यार, वेरी गुड यार, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया यार। इनका नाम होता है झावेरी बहनें बोलते हैं या झावेरी सिस्टर्स के नाम से। ये चार बहनें हैं, रंजना है एक का नाम, निरंज, एक का नाम रंजना है, एक का निरंजना है, ऐसे करके चार बहनें हैं जो कि क्या करेंगी, एक कलावती देवी है, एक सुवर्णा है, चार बहनें, कलावती, रंजना, निरंजना, सुवर्णा, ये चार बहनें हैं। इनको झावेरी सिस्टर्स बोलते हैं। इन्होंने मणिपुरी नृत्य को दुनिया भर में इन्होंने विश्व प्रसिद्ध प्रख्याति प्रदान करी है। यह सवाल एग्जैक्टली आया था सीएचएसएल में कि झावेरी बहनें किस नृत्य से रिलेटेड हैं। मेरा आंसर क्या आ जाएगा? मणिपुरी डांस। यह भी हो सकता है झावेरी बहनें कौन से राज्य से रिलेटेड हैं, आप आंसर देंगे मणिपुरी से रिलेटेड है ये। ठीक, शाबाश यार, चलिए अच्छी बात है। अगली बात ये बात करें, और कौन से डांस होते हैं जो कि मणिपुर होते हैं? रास होता है, संकीर्णा होता है, थांगटा होता है। देखो सबसे फेमस इसमें आएगा आपका थांगटा। थांगटा क्या होता है? ये एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, एग्जाम में ये डांस थांगटा पूछा जाता है। बताओ एक वॉरियर डांस, वॉरियर का मतलब क्या हुआ? सिपाहियों वाला डांस एक कौन सा होता है? तो इसका उत्तर होगा थांगटा। कैसे याद रखेंगे मैं आपको ये बताता हूं। देखो थांग का मतलब होता है तलवार और टा का मतलब होता है भाला, यानी थांगटा का मतलब ही क्या हो गया? तलवार और भाला। मणिपुरी भाषा में थांग को बोलते हैं तलवार, ये होता है आपका तलवार, और टा का मतलब क्या होता है? ये होता है आपका भाला। तो तलवार और भाले से जो नृत्य किया जाए इसी को बोलते हैं थांगटा। ये नृत्य मणिपुर में प्रस्तुत किया जाता है। तो हमारा आंसर ये, चलो ठीक है, ये भी हो गया। अच्छा एक और बता दूं, इनमें से मणिपुरी डांस से कौन है? ओझा बाबू सिंह, कलावती देवी या झावेरी सिस्टर? सिर्फ यही लोग हैं या सारे के सारे हैं? यार झावेरी सिस्टर तो हैं, बट ये सारे हैं, मैंने ऊपर के ऑप्शन नहीं देखे थे। ओझा बाबू सिंह, कलावती देवी और झावेरी बहनें, ये सब इसी से रिलेटेड हैं, मणिपुरी रिलेटेड, मणिपुरी डांस से ही रिलेटेड हैं ये सब। अलग अलग, कोई थांगटा है, कोई मणिपुरी डांस से है, सब अलग अलग नृत्य से रिलेटेड होती हैं ये। चले आगे, शाबाश, बहुत बढ़िया। अरे एकदम यूपी के योद्धा हैं आप, शाबाश, बेहतरीन बात। आ जाओ भाई, यहाँ पर आते हैं। चलो, सात्रिया नृत्य जो है वो किस राज्य में किया जाता है? सात्रिया बड़ा फेमस नृत्य है, हिंट आपको दे रहा हूं, ये भी नॉर्थ ईस्ट का नृत्य होता है। हिंट है ये कि ये भी आपका नॉर्थ ईस्ट का नृत्य होता है, सात्रिया डांस। ये किस लिए होता है? देखिए यहां कहानी ये है कि एक धर्म था वैष्णव। देखो हुआ क्या, जब मुगल्स ने इंडिया में आक्रमण किया, पहले तो दिल्ली सल्तनत का एक राज होता था यूपी और दिल्ली और इस सब के एरिया के ऊपर, तो यहां से इस्लाम बढ़ना शुरू हुआ। फिर क्या था, इसके बाद मुगल सल्तनत आ गई, यहां पर भी इस्लाम का उदय होता रहा उत्तर भारत में। तो उत्तर भारत में जो लोग ऑलरेडी पहले से थे, जैसे जो वैष्णव भक्त थे, जो शिव भक्त थे, उन लोगों ने क्या किया, उनको धर्म को खतरा महसूस हुआ कि भाई हम वैष्णव बुलाते हैं। वैष्णव का मतलब जो वैष्णव भक्त जो लोग होते हैं उनको वैष्णव बोलते हैं, शैवाइट बोलते हैं जो शिव भक्त होते हैं। तो जो शिव भक्त थे वो उड़ीसा के, उड़ीसा के आसपास राज्यों में जाकर के बस गए, और जो वैष्णव भक्त थे वो जाकर के बस गए कहां पर, जहां पर औरंगजेब, औरंगजेब कह रहा हूं, जहां पर मुगल सल्तनत, दिल्ली सल्तनत का रूल नहीं था। कहां पर नहीं था? असम में नहीं था। तो असम प्रांत में जाकर के ये लोग बस गए, वैष्णव लोग जो हैं वो असम में जाके बस गए। अब उन वैष्णव लोगों ने क्या किया, अब अपने धर्म का, क्योंकि वहां पर बहुत, देखो जब कोई बसता है तो ऐसा थोड़ी ना पूरा कुनबा लेकर के बस जाता है, जितने धर्म के मानने वाले थे सब बस गए, नहीं, एक छोटा सा 500, 700, 1000, 5000 आदमी जाकर के वहां बस गए। अब जब वो वहां बसे तो उनका अब काम यह था कि अब धर्म का प्रचार प्रसार करना है। तो उस प्रचार प्रसार के लिए ऐसी क्या टेक्निक अपनाई जाए कि भाई लोग आकर्षित हों इधर की तरफ, लोग मेरे धर्म की तरफ आकर्षित हों। इसीलिए सात्रिय नृत्य का ये आविष्कार किया गया। तो सात्रिय नृत्य पंद्रहवीं सेंचुरी का एक ऐसा नृत्य है जो कि वैष्णव पंथ के, वैष्णवाइट्स के जो कल्चर है उसको प्रमोट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। जब नृत्यांगनाएं इसमें डांस करती थी तो लोग आकर्षित होते थे, और ये बेसिकली भगवान विष्णु को पूजा के रूप में इसको समर्पित किया जाता था। फिर वो कल्चर को समझते थे आकर के। तो ये कहां पर आ जाएगा, पूरी कहानी समझ गए ना आप। वैष्णव नृत्य कहां, सात्रिय नृत्य कहां पर होता है? ये आपका असम में होता है। कौन इसको परफॉर्म करता है? वैष्णवाइट्स होते हैं जो इसको परफॉर्म करते हैं। कौन थे वैष्णवाइट्स के सबसे बड़े प्रचारक? शंकराचार्य, शंकरदेव। शंकरदेव वैष्णवाइट्स के सबसे बड़े प्रचारक थे। तो आंसर मेरा क्या आ जाएगा? असम। सात्रिय नृत्य असम से रिलेटेड है। हो गया बढ़िया से, शाबाश यार, वेरी गुड। अहोम डायनेस्टी हुआ करती थी, बट इसका अहोम डायनेस्टी से रिलेटेड नहीं है। अहोम डायनेस्टी असम में होती थी, बट इसका रिलेशन नहीं है। अहोम बहुत पुरानी डायनेस्टी थी जो वहां पर रहती थी असम में। आप में से कोई अहोम कह रहा है, अहोम बहुत पुरानी डायनेस्टी जो रहती थी, ये तो ये तो समझ लीजिए रेफ्यूजी थे जो कि दिल्ली और यूपी के एरिया से, जहां पर दिल्ली सल्तनत और मुगल सल्तनत ये सब आ गई थी, तो यहां से ये लोग भाग के गए थे कि भाई हम अपने धर्म की रक्षा कर पाए और उसका प्रचार प्रसार कर पाए, तो ये असम में जाके बस गए थे। इनको सात्रिय नृत्य बोलते हैं।
आइए देखिए, इसको नृत्य को ना कभी भी रटा नहीं जाता है कि फलाना एक लिस्ट मिल गई, भरतनाट्यम केरला, कथक यूपी, सत्रिय असम, ऐसे करोगे तो याद नहीं रहेगा। थांगटा मणिपुरी नहीं, आपको अगर पीछे की कहानी याद है तो आपको बहुत समय तक, मैंने आपसे कहा है कि इसी क्लास में हम आपको याद करा देंगे पूरा का पूरा, तो आपको देर तक याद रहेगा, हमेशा के लिए याद रहेगा अगर हम इस प्रकार से पढ़ेंगे तो। आइए अब देखते हैं गोतीपुआ नृत्य जो है वो किस भगवान को समर्पित किया जाता है। हाँ ठीक है, बताइएगा। चलो बस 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 ठीक है। अरे प्रिया का एग्जाम है, बहुत बढ़िया बात है, एमटीएस का एग्जाम है, बिल्कुल एकदम बेस्ट विशेष। आप अगर आपने ये सारी चीजें आप पढ़ के जाइए, आपको इस क्लास से शायद दो तीन सवाल आपको इसी क्लास से मिल जाए, मैं आपको ये भी बोल रहा हूं। तो गोतीपुआ नृत्य जो है वो किसको समर्पित किया जाता है? देखो, आहा शोर नहीं, मतलब डिस्टर्ब मत करना बस बाकी लोग यार क्लास को, ऐसा ध्यान रखो भाई। देखिए ये एक ऐसे भगवान हैं जिनकी एक रथ यात्रा निकलती है। देखिए ये जगन्नाथ भगवान को प्रस्तुत किया जाता है। जगन्नाथ कौन है? ये भगवान कौन? भगवान कृष्ण का ही एक प्रतीक माने जाते हैं भगवान जगन्नाथ। जगन्नाथ पुरी, ये पुरी में निवास करते हैं और उड़ीसा में होते हैं। उड़ीसा में ये मंदिर है, उड़ीसा में एक जगह है पुरी, तो पुरी में मंदिर है जगन्नाथ, जगन्नाथ पुरी बोलते हैं इसको। और यहां पर अभी रिसेंटली रथ यात्रा भी निकाली गई थी। यहां से रथ यात्रा कैसे निकाली जाती है? तीन रथ होते हैं, जो कि एक भगवान कृष्ण का यानी कि भगवान जगन्नाथ का, एक इनके भाई आ, बलदेव जी इनका, और एक इनकी बहन सुभद्रा। अब इन तीनों के रथ को लेके जाते हैं। इनकी जो रथ यात्रा होती है वो होती क्या है, मंदिर से इन तीनों की मूर्तियों को निकालते हैं, बाकायदा रथ के ऊपर इसको सुसज्जित करते हैं और उसके बाद वहां से लेके जाते हैं। इनकी बुआ जी का मंदिर है, वहां से लगभग दो ढाई तीन किलोमीटर दूर इनकी बुआ जी का मंदिर है, वहां पर ले जाते हैं, वहां इनकी पूजा अर्चना होती है। ऐसा माना जाता है कि साल में एक बार वो अपनी बुआ जी से मिलने जाते हैं। फिर उनको वापस से रथ रथ यात्रा के ही थ्रू उनको जब रथ यात्रा खत्म होती है तो उनको वापस लेके आया जाता है। तो गोतीपुआ नृत्य जो है वो उसी समय परफॉर्म किया जाता है जब जगन्नाथ यात्रा चल रही होती है। और गोतीपुआ नृत्य में लड़के जो होते हैं ये प्रस्तुत करते हैं इस वेशभूषा में आकर के। ये लड़का है जो आपके सामने है, लड़का है जो कि नृत्यांगना की वेशभूषा में आया हुआ है, इसको गोतीपुआ बोलते हैं। समझ में बढ़िया से, शाबाश। चलो तो ये क्या है? और गोतीपुआ का उड़ीसा में, उड़िया में मतलब जानते हो क्या होता है? गोतीपुआ का उड़िया में मतलब ही होता है गोतीपुआ, उड़िया भाषा में इसका मतलब होता है एक लड़का। ये मतलब होता है गोतीपुआ का, एक लड़का। तो इसी में क्या होता है, ये समूह में प्रस्तुत किया जाता है ये नृत्य, और इसीलिए यहां पर लड़के जो हैं ये इस वेशभूषा में आपको दिखाई पड़ रहे हैं। ठीक, तो आंसर मेरे पास क्या आ जाएगा? Lord Vishnu, Lord Jagannath, Lord Kartikeya, Lord Jagannath मेरा आंसर आ जाएगा। बोले तो नहीं है, शाबाश यार, वेरी गुड भाई। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। आइए अगली कहानी हम लोग देख रहे हैं। अरे अहमदाबाद में मामा के घर नहीं जा रहे हैं यार, वहीं पर बुआ जी के घर जा रहे हैं, आप तो अपने मामा के वहां जाने लगे। आइए ऐसे डांस करते हुए जाओ तो किसी के भी मामा के वहां जाओ, सब सब ले लेंगे, सब आने देंगे। बधाई नृत्य जो है ये किस राज्य में मनाया जाता है? बधाई नृत्य जो है ये किस नृत्य में मनाया जाता है? देखो बधाई का मतलब ही क्या है, जब शादी विवाह होता है, जब कोई खुशखबरी होती है तो उस खुशखबरी को सेलिब्रेट करने के लिए मन, मनाया जाता है बधाई नृत्य। और फेस्टिवल्स अगर आप देखेंगे नॉर्थ इंडिया में फेस्टिवल जो शादी वगैरह होते हैं ये एक बहुत बड़ा फंक्शन माना जाता है। नॉर्थ इंडिया में शादी वगैरह जो देखिए हर जगह होता है बड़ा, लेकिन बहुत ज्यादा ग्लैमरस वेडिंग होती है नॉर्थ इंडिया में। यूपी, मध्य प्रदेश, बिहार, इधर सब, अगर हरियाणा अगर आप इधर लें तो यहाँ शादी बड़ा एक ग्लैमरस इवेंट होता है यहाँ पर। तो इसी के बाद में नॉर्थ इंडिया में ही क्या करते हैं, ये वाला नृत्य परफॉर्म किया जाता है। तो अब अगर आप सोचो अगर नॉर्थ इंडिया में, तो आप इनमें से बताइए कौन सा राज्य हो सकता है जहां पर इसको करा जाता होगा। तो ये यूपी और मध्य प्रदेश के बीच का एरिया बुंदेलखंड में, बुंदेलखंड में इस नृत्य को काफी अच्छे पारंपरिक रूप से इसको करा जाता है। ये क्या होता है, अधगोला बोलते हैं इसको, इसमें टिमकी बजाते हैं, अधगोला बजाते हैं, ये सब बजाया जाता है बुंदेलखंड। बधाई नृत्य इसका नाम है। आओ भाई और आगे बढ़ते हैं। चलिए, राउफ नृत्य जो है ये कहाँ का नृत्य है? राउफ में देखो क्या होता है। ओहो बैटरी जा रही है, रुकिएगा जरा, मेरे को बैटरी जो है ये लगानी पड़ेगी सिस्टम में और फिर मैं आपका ये देखता हूं क्या है क्या नहीं है। ठीक, एक मिनट रुकिएगा, आपको एक मिनट का अंधकार देखना पड़ेगा बहुत समय की नॉलेज के लिए। जरा मैं, क्योंकि मेरी बैटरी जा रही है, आपको लाल रंग दिख रहा है, जरा मैं बैटरी चेंज कर दूं एक मिनट, फिर आपको बताता हूं राउफ कैसे किया जाता है। ऑल राइट, चलिए अब ठीक है, क्या आप मुझे आराम से देख पा रहे हैं अभी? शाबाश यार, बहुत बढ़िया से देख पा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, राउफ केरल में होता है? अरे नहीं रे भाई, कैसी बातें कर रहे हैं। ठीक ठीक है, जिस टॉपिक से सवाल आते हैं, आकाश का कहना है सर जिस टॉपिक से आप सवाल कराते हैं उसको आप थंबनेल पर जोड़ें। देखो दोस्त, थंबनेल पर जोड़ने के लिए यार हमारे पास आज समय डिजाइनर जो है हमारा वो चल रहा है लंबी छुट्टी पर, तो इसीलिए क्या है हम थंबनेल के ऊपर आपको वो नहीं दिखाई पड़ता है। ठीक, ये निश्चिंत रहें कि जो मैं आपको यहाँ पढ़ाऊंगा आपका एग्जाम में बहुत हाईली रिलेवेंट रहती हैं वो चीज़ें, एग्जाम में आपको दिखती दिखती हैं, जो भी मैं पढ़ाऊंगा आपको एग्जाम में दिख जाएगी वो, इससे निश्चिंत रहो। एग्जामिनेशन एक होता है, एग्जामिनेशन हंच होता है कि अगर आधे घंटे ही पढ़ाया ना तो वो भी एग्जाम में मिल जाएगा आपको, ये चीज़ है, वो पढ़ाते पढ़ाते आ जाती है। अब देखो तो राउफ नृत्य की बात करते हैं यार, और मैं ये चाहता हूं कोई भी लर्नर ना मेरी क्लास करने के बाद ना याद करे ना जाकर के, क्लास में ही याद हो जाए, मेरी हर क्लास में फोकस रहता है मेरा।
देखो तो राउफ नृत्य की बात करें, इसमें क्या होता है, महिलाएं पंक्तियां बनाती हैं, इसमें एक दूसरे के ऊपर हाथ रखती हैं, पंक्तियां बनाती हैं और उसके बाद एक महिलाएं जैसे ऐसे खड़ी हुई हैं, फिर ये हमेशा दो पंक्तियों में करा जाता है। दूसरी जो महिलाएं होती हैं, सुनना, अरे वही है भाई दिल्ली पुलिस, ये सारी यही एग्जाम ही चल रहे हैं, इन्हीं की क्लास ही चल रही है यार, ये एमटीएस दिल्ली पुलिस। अब जो ये सामने वाली पंक्ति है यार, इसमें नृत्य किया जाता है किसका, ये सामने दो पंक्तियों में लोग खड़े हो जाते हैं, एक इधर होते हैं, एक औरतें, दूसरी औरतें इधर होती हैं, दोनों एक दूसरे को फेस कर रही होती हैं और तब ये लोग कदम ताल मिला करके इस डांस को किया जाता है। ये जम्मू कश्मीर में होता है, दो पंक्तियों में होता है और ये सिर्फ और सिर्फ महिलाओं द्वारा किया जाता है। इसमें पुरुष पार्टिसिपेट कल्चरली नहीं करते थे, लेकिन हाँ अब तो कर देते हैं, बट कल्चरल की बात करें तो ये महिलाएं डांस करती हैं दो पंक्तियों में, एक दूसरे को फेस करते हुए कदम ताल मिलाते हुए डांस किया जाता है। आप ये देख रहे हैं, यहां देखिए सबके एक पैर आगे, इसका इनका भी आगे, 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 किसी का पैर पीछे नहीं है। और एक पर्टिकुलर पारंपरिक वेशभूषा ये लोग पहने हुए हैं। तो पारंपरिक वेशभूषा में कदम ताल मिलाते हुए दो पंक्तियों में जो डांस करते हैं उसको राउफ बोला जाता है। ये जम्मू कश्मीर में होता है ये। तो वो कहां गया आंसर, ये आ गया मेरा जम्मू एंड कश्मीर, याद हो गया, शाबाश। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट कहानी की ओर देखते हैं। यहां पर आओगे, यहां पर आ गए हम लोग। भाई याक नृत्य जो है, याक नृत्य में क्या होता है, चेहरे के ऊपर एक मुखौटा रख लिया जाता है और तब इस नृत्य की प्रस्तुति करी जाती है। इसको मुखौटा नृत्य भी बोलते हैं। ये कहां पर होता है? मोहित एक बार ध्यान से सुन लीजिए मैंने क्या बोला, सुन लीजिए, फोकस करिए, स्पैमिंग मत करिए कोई भी, ध्यान से सुनो बालक कि ये जो क्लास है, आप इस क्लास में अभी मैं आपको बोल रहा हूं जितनी दिल्ली पुलिस की शिफ्ट होंगी आपको एक ना एक क्वेश्चन इसी से मिल जाएगा, क्योंकि हर शिफ्ट में एसएससी यहां से सवाल पूछ ही रहा है, हर एक शिफ्ट में एसएससी यहां से सवाल पूछता ही पूछता है। इसलिए इस बात को ध्यान रखो, ये आपका क्लास जो है, एक एक क्लास जो है बहुत ध्यान से करो, क्योंकि हमारी क्लास की रिलेवेंस एग्जाम में काफी ज्यादा होता है। ठीक है, शाबाश। चलिए तो यार ये कहां पर होता है, ये अरुणाचल प्रदेश में होता है। अब ये इसको क्यों करते हैं समझो। अरुणाचल प्रदेश में क्या हुआ था, जब अशोका ने भेजा था अपने लोगों को, अपने लोगों को भेजा था ये चाइना में और तिब्बत में बुद्धिज्म का प्रचार करने के लिए, तो उन्होंने कहां किया था, चाइना में बुद्धिज्म का प्रचार किया था, तिब्बत में किया था और अरुणाचल प्रदेश, क्योंकि ये सारे सारे के सारे जो कंट्रीज और राज्य हैं ये मिले हुए हैं। जब अरुणाचल प्रदेश गए तो जैसे आपने देखा जो वैष्णवाइट्स थे, जो लोग सात्रिया नृत्य जिन्होंने खोजा था धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए, ऐसे ही यार अब एक बात बताओ, अगर एक आदमी इस प्रकार का मुखौटा, अगर एक आदमी इस प्रकार का मुखौटा लगा करके ऐसे डांस कर रहा है तो आप उसकी तरफ क्या होंगे, आकर्षित होंगे कि नहीं होंगे? होंगे ना। तो इसीलिए इस नृत्य का इसका इजाद किया गया था कि यार हमको बुद्धिज्म को प्रचलित करना है, इसलिए क्या करते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा काम करते हैं जिससे पहले तो लोग आकर्षित हों, फिर लोग आकर्षित हुए, फिर इसकी कुछ पर्टिकुलर फॉर्म होती है, इसकी कुछ पर्टिकुलर वेशभूषा होती है, इसके पर्टिकुलर स्टेप्स होते हैं। तो लोगों ने पूछा भाई ये क्या कर रहे हो, तो इन्होंने बोला कि देखिए ये हम बुद्धिस्ट हैं और बुद्धिज्म में सुख शांति और समृद्धि की कामना करने के लिए इस डांस को जब आप परफॉर्म करते हैं तो इससे क्या होता है, सुख शांति और समृद्धि आती है राज्य में। तो इसीलिए फिर वहां का ये एक लोक नृत्य बन गया वहां का। कहां का? अरुणाचल प्रदेश का। किस धर्म को फैलाने के लिए हुआ था ये? बौद्ध धर्म को फैलाने के लिए हुआ था। याद हो गया? शाबाश। चलो तो आंसर आ जाएगा मेरा अरुणाचल प्रदेश। सबको आया? वेरी गुड भाई, बहुत अच्छी बात है। बेटा जी पीडीएफ की जरूरत क्या आपको लग रहा है कि आपको पीडीएफ की जरूरत है? आपको क्लास में पूरा पूरा याद करवा रहा हूं मैं अभी। बाकी आप स्क्रीनशॉट ले लो, लेकिन आप खुद सोचो आपको लग रहा है अभी मैं आपको पूरा रिवाइज करा देता हूं। अभी दो सवाल बाद में आपको पूरा रिवाइज करूंगा, आप देखोगे कि आपको क्लास में याद है पूरा का पूरा, सारी चीजें आपको क्लास में याद है। चलो मैं अभी रिविजन करा देता हूं आपको एक बारी, मैं आपको अभी एक बार रिविजन करा दे रहा हूं। चलो ये बताओ, कथकली नृत्य जो है वो किस राज्य से है? अभी जितना पढ़ाया देखना, आप बताना आपको याद है कि नहीं याद है पूरा का पूरा। जितने लोग स्टार्टिंग से मेरे साथ जुड़े हुए हैं बताओ, कथकली नृत्य जो है वो किस राज्य से जुड़ा हुआ है? साहब कथकली नृत्य जो है ये जुड़ा हुआ है कहां से? ये कथकली कहां से? केरला से जुड़ा हुआ है, ठीक है। फिर दूसरा डांस मैं पूछ रहा हूं, बताओ कथक नृत्य जो है वो कौन से राज्य में किया जाता है? कथक ये किस प्रांत में किया जाता है? North India, South India, East India, West India, कहां पर किया जाता है कथक? ये नॉर्थ इंडिया में किया जाता है, यानी यूपी में किया जाता है कथक। तो कथक हो गया यूपी से, कथकली हो गया केरला से। आंसर सारे लोग देंगे। आंसर में मुझे चाहिए एकदम प्रॉपर एक्टिवनेस चाहिए मुझे, ठीक है, सबका। नेहा आप भी आंसर देंगे, ऋषि पोद्दार आंसर्स। आंसर मेरा को सबका चाहिए और बहुत प्यारा से आंसर चाहिए, माने बहुत अच्छे से स्पीड में आंसर दो। शाबाश भाई, बहुत अच्छा कर रहे हो आप लोग, बहुत बढ़िया। दूसरा बात सुनना, थांगटा जो नृत्य है वो किस राज्य में किया जाता है? थांगटा नृत्य जो है ये किस राज्य में किया जाता है? थांग का मतलब क्या हुआ? तलवार। टा का मतलब क्या होता है? भाला। माने ये एक वॉरियर डांस है। वॉरियर डांस कौन से राज्य में किया जाएगा? ये किया जाता है मणिपुर में किया जाता है। शाबाश। फिर मेरा एक और प्रश्न आया, सत्रिया नृत्य जो है ये कहां पर किया जाता है? सत्रिया नृत्य जो है ये किस राज्य में किया जाता है? सात्रिया नृत्य जो है ये किस राज्य में किया जाएगा? सात्रिया नृत्य किया जाएगा हमारा किस जगह? असम में किया जाएगा। शाबाश। कौन से कौन से पर्टिकुलर भगवान के मानने वाले लोग जो हैं ये सात्रिया नृत्य करते हैं? किन पर्टिकुलर भगवान को मानने वाले लोग जो हैं ये सात्रिया नृत्य करते हैं? कौन से भगवान हैं वो? वैष्णवाइट्स हैं, यानी कि उन लोगों को वैष्णवाइट्स बोलते हैं, वो भगवान विष्णु को मानते हैं और उसी धर्म के प्रचार प्रसार के लिए उन्होंने सात्रिया नृत्य असम में किया था। शाबाश। फिर ये बताइए, गोतीपुआ नृत्य जो है ये किस राज्य में किस किस भगवान को खुश करने के लिए किया जाता है? गोतीपुआ नृत्य जो है ये किन किन भगवान को खुश करने के लिए किया जाता है? गोतीपुआ का शाब्दिक अर्थ होता है एक लड़का, ये जगन्नाथ भगवान को खुश करने के लिए किया जाता है। गोतीपुआ नृत्य जो है ये किस राज्य में परफॉर्म किया जाता है? गोतीपुआ नृत्य जो है ये किस राज्य में आता है? ये साहब आता है ओडिशा में आता है। ठीक है। याक नृत्य जो है ये किस राज्य में आता है? याक नृत्य जो है ये आता है आपका अरुणाचल प्रदेश में आता है। ये किस पर्टिकुलर धर्म से रिलेटेड है? ये किस धर्म के प्रचार प्रसार के लिए याक नृत्य का शुभारंभ करा गया था? याक नृत्य का शुभारंभ करा गया था किसके लिए? यार इसका शुभारंभ हुआ था बुद्धिज्म को फैलाने के लिए इसकी शुरुआत करी गई थी। शाबाश। अब मुझे यह बताओ कि क्या आप सारे लोगों को यह अभी अभी याद हो गया? हुआ ना याद? यार मैंने रटाया तो नहीं आपको?
देखिए दोस्त, पीडीएफ में क्या होता है, अगर मैं हर क्वेश्चन पर आऊं और नॉर्मली देखो यूट्यूब पे ये चलता भी है, हर क्वेश्चन के आगे चार इंफॉर्मेशन लिख दी, मैं यहां पचास क्वेश्चन कराऊंगा, हर एक में चार से पांच इंफॉर्मेशन, एक क्लास के ढाई सौ पॉइंट हो जाएंगे। और उसके बाद एक दिन में चार क्लास चलती है हमारी इस चैनल के ऊपर, एक हजार पॉइंट एक दिन के हो गए, एक हजार पॉइंट एक दिन के हो गए, तीस दिन के तीस हजार पॉइंट हो गए, तीस दिन के तीस हजार पॉइंट हो गए, एक साल के कितने हो गए, कितने हो गए आपके छत्तीस हजार पॉइंट एक साल के हो गए। क्या आपका दिमाग छत्तीस हजार इंफॉर्मेशन को स्टोर कर सकता है? नॉट पॉसिबल ना। इनफैक्ट मैंने कब बोला है, एक दिन के एक हजार पॉइंट हो रहे हैं तो तीस दिन के तीस हजार पॉइंट हो गए, तीस दिन के तीस हजार है तो तीन लाख साठ हजार पॉइंट हो गए, साढ़े तीन लाख पॉइंट्स क्या स्टोर कर सकते हैं? तो ये कंसेप्ट ही बड़ा फ्लॉड सा है कि बहुत सारा डेटा डाल दो, एकदम डंप कर दो एकदम बहुत सारा डेटा, और आप तीन लाख साठ हजार पॉइंट डालोगे तो उसमें से तो कुछ ना कुछ आएगा ही आएगा, और पॉसिबल नहीं है बच्चे के लिए पढ़ना यार, सीधी सी बात है। आप पच्चीस चीजें बताइए एकदम से एग्जाम स्पेसिफिक, और वो क्लास में याद करा दीजिए, और ऐसे याद कराइए कि कोई कभी भूले ना। आपने अगर इस चीज को अचीव कर लिया तो आप जो आप साढ़े तीन लाख पॉइंट्स दे रहे हैं ना, वो आप मुश्किल से आप एक दिन में हजार पॉइंट देने के बजाय आप एक दिन में पचास सत्तर पॉइंट दीजिए, लेकिन वो सत्तर इंफॉर्मेशन उसके दिमाग में डाल दीजिए कि वो महीनों ना भूले उसको। इस तरीके से चलते हैं। इसीलिए आपको पीडीएफ वगैरह की मेरी क्लास में खासकर आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी, मैं आपको क्लास में ही याद करा के घर भेजूंगा। ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी याद कराने की होती है, मैं पढ़ाता नहीं हूं, याद कराता हूं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर आ रहे हैं हम लोग। अब देखिएगा नेक्स्ट पर आते हैं हम लोग। तो इसीलिए अपनी इस चीज को थोड़ा सा चेंज करो और थोड़ा क्वालिटी एजुकेशन पे जाओ रादर देन क्वांटिटी। क्वालिटी पे जाओ, क्वांटिटी पे जाते हैं तो दो दो तीन तीन साल लगते हैं पेपर क्रैक करने में। क्वालिटी पर जाइए, छह से आठ महीने के अंदर क्रैक होगा एग्जाम। आओ, इनमें से कौन सा एक फोक डांस है जो कि रियांग ट्राइब परफॉर्म करता है? रियांग ट्राइब कौन सा ट्राइब होता है और इसमें क्या चीजें परफॉर्म करी जाती हैं? एक मिनट, हम लोगों ने रियांग देखा, हम लोगों ने इसके पहले एक सेकंड रुको, हमने ये देख लिया ना, याक देख लिया ना, याक हुआ था हमारा, हाँ याक हो गया, ठीक है। चलिए अब बात आती है कि यार इनमें से रियांग ट्राइब जो है ये कौन सा नृत्य है और ये कौन परफॉर्म करता है। देखिए भाई यहां पर कहानी क्या है, चलिए देखिए, आपको पता है दिवाली के समय पर लक्ष्मी पूजन होता है, ये बात आप सब लोग जानते हैं ना। कितने लोगों के घर में दिवाली के समय पर लक्ष्मी पूजन होता है? कितने लोगों के समय पर दिवाली की जगह पर लक्ष्मी पूजन होता है? तो इसमें क्या होता है, रियांग एक ट्राइब होता है, ये लक्ष्मी जी को खुश करने के लिए एक अलग लेवल का इन्होंने, क्योंकि इनका मानना है महिलाएं जब लक्ष्मी जी की पूजा करती हैं और पुरुष जो होते हैं वो उस समय संगीत बजाते रहते हैं या गाना गाते हैं पीछे से पूरे टाइम, महिलाएं जिनकी वाइफ्स होती हैं, बहनें होती हैं, माताएं बहनें, ये बैठ करके एक जगह पर लक्ष्मी पूजन करती हैं और पीछे जितने भी पुरुष होते हैं उनसे रिलेटेड ये सब के सब संगीत गाते रहते हैं, कोई ना कोई म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजाते रहेंगे। ये रियांग जनजाति होती है, स्पेशल जनजाति होती है, ये लोग इस डांस को करते हैं। ये कहां पर होता है यार, इसी को ही एक और चीज बोलते हैं, होजागिरी का नृत्य। होजागिरी नृत्य ये कौन सा होता है? होजागिरी ट्राइब इसको करता है। ये कौन सा ट्राइब होता है? होजागिरी ट्राइब होता है।
होजागिरी नृत्य बोलते हैं इसको, इसको होजागिरी नृत्य बोलते हैं। ये आपने नाम सुना होगा होजागिरी नृत्य। तो होजागिरी नृत्य जो है ये लक्ष्मी पूजन के समय पर किया जाता है, लक्ष्मी पूजन के समय पर किया जाता है। महिलाएं पूजा करती हैं, पुरुष इसमें गाना बजाते हैं, गाते हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं ये। और रियांग जनजाति होती है, वो जो ट्राइब है जो ये करता है उसको रियांग बोलते हैं। आओ और आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहां पर आएंगे। छापेली जो है ये किस राज्य का एक फेमस सा डांस है? छापेली। देखिए एक चीज बताता हूं आपको, आपने सारे राज्य देखे। अब क्या होता है उत्तराखंड में, सुनना, उत्तराखंड में लोकल जो कुमाऊई भाषा होती है, कुमाऊई शब्द है ये आपका क्या, जो छापेली जो शब्द है ये कुमाऊई शब्द है। कुमाऊई भाषा जानते हैं आप में से कितने लोग पहाड़ी, पहाड़ी एरिया के हैं? कुमाऊं क्षेत्र। तो कुमाऊं का मतलब होता है ये एक पहाड़ी क्षेत्र होता है उत्तराखंड का। यहां पर सर्दियों में क्या होता है, जब लोग आपस में क्या करते हैं, धूप निकलती है और आकर के साथ में बैठते हैं, तब ये लोग एक नृत्य प्रस्तुत करते हैं आपस में अपने सोशल फैब्रिक को, सामाजिक फैब्रिक को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। इसको बोलते हैं छापेली नृत्य बोला जाता है। ये एक लोक नृत्य है यहां पर उत्तराखंड का, कुमाऊं क्षेत्र में सबसे ज्यादा करा जाता है। इनफैक्ट आपने एक चीज देखी होगी, मैं बताता हूं, अगर कभी आपने देखा हो, ये बिल्कुल काफी कुछ ये राउफ नृत्य से मिलता जुलता है। आपने देखा होगा उत्तराखंड वगैरह में एक बड़ी पूजा होती है जिसको बोलते हैं देवता आए हैं। साल में एक बार होती है, एक हफ्ते के लिए। ये उत्तराखंड में भी होती है, हिमाचल प्रदेश में भी होती है, जितना पहाड़ी राज्य है उसमें बोलते हैं देवता आए हुए हैं, एक हफ्ते की पूजा चलती है वो। उसमें सारे लोग कंधे पे ऐसे हाथ रख के डांस कर रहे होते हैं इसको, ये तो एक दूसरे कंधे पकड़े होते हैं और राउफ जैसा डांस कर रहे होते हैं, पुरुष कर रहे होते हैं, उसी को बोलते हैं छापेली नृत्य होता है ये। चलिए, राधा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, ध्यान रखना, सुनना नाम को, ये तीनों नाम पिछली बार अभी सीएचएसएल में एग्जाम में आए थे और कल के पेपर में ये नाम दिया हुआ था, यामिनी कृष्णमूर्ति नाम दिया हुआ था कल के पेपर में, एमटीएस के पेपर में। तो राधा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति और इंद्राणी रहमान, ये किस नृत्य से संबंधित हैं तीनों के तीनों? देखिए ये सारे तीनों के तीनों जो हैं किससे, चलिए ठीक है, समझना इसमें होता क्या है यार, ये ये नृत्य जो है, हाँ ये नृत्य जो है, ये आपने एक नाम सुना, आपने पुराण जानते हैं क्या होता है? देखो दो चीजें लिखी गई हैं हिंदुस्तान में, जो हमारी आ, हमारी जो आर्ट एंड कल्चर है, जो हमारा कल्चर है, उसमें दो चीजें लिखी गई हैं दोस्त, जरूरी जरूरी दो चीजें बहुत ज्यादा अच्छी है। एक है उसमें वेद। वेद ऐसी चीजें हैं, वेद ऐसी चीज होती हैं जो कि कभी नहीं बदलेगा, जो कि हमेशा सत्य रहेगा। जो बात वेद में लिख ली गई वो चाहे सतयुग आए, चाहे कलयुग आए, चाहे त्रेता युग आए, चाहे कैसा भी युग आए, वो कभी भी बदलेगा नहीं जो वेद में लिखा गया है। लेकिन जो पुराण होते हैं, पुराण हिस्ट्री बताते हैं, पुराण उस समय के लिए सत्य होते हैं कि पुराण समय समय पर बदलते रहते हैं। तो पुराण में एक पुराण है भागवत पुराण। भागवत पुराण से ये नृत्य जो है ये लिया गया है और इस नृत्य का नाम क्या है? कुचिपुड़ी। ये भगवान भागवत पुराण किसको डेडिकेटेड है? भागवत पुराण पूरा का पूरा भगवान विष्णु को डेडिकेटेड है। तो ये भगवान विष्णु की आराधना करने के लिए ये कुचिपुड़ी नृत्य का प्रस्तुत किया जाता है। कौन से राज्य में होता है ये? देखो आपको छोटी सी, केरला में कौन सा होता है? केरला में होता है कथकली, ठीक है। फिर साउथ में और कौन सा राज्य है? एक है आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु का तो अभी हम लोगों ने कोई राज्य देखा नहीं। और साउथ में और कौन सा राज्य है? आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश का राज्य नृत्य है ये कुचिपुड़ी। ये भगवान विष्णु के लिए किया जाता है, भगवान विष्णु के लिए किया जाता है। अच्छा, भगवान विष्णु के लिए एक और डांस किया जाता है, वो कौन सा है बताओ? भगवान विष्णु के लिए, भगवान विष्णु का ही, भगवान कृष्ण भगवान विष्णु के ही अवतार है, तो भगवान कृष्ण के लिए या लॉर्ड जगन्नाथ के लिए एक, एक डांस किया जाता है, उसका नाम क्या है? उसका नाम क्या है? गोतीपुआ नाम है उसका। चलिए ठीक है, शाबाश भाई, अच्छी बात है। आइए और आगे बढ़ते हैं। मैं आपको अभी फिर से एक रिवीजन कराऊंगा, टेंशन न लेना। तो यामिनी कृष्णमूर्ति, राधा रेड्डी और इंद्राणी रहमान, ये सब किससे हैं? ये कुचिपुड़ी से एसोसिएट करती हैं। ठीक, एक मिनट रुको भाई, अरे कौन है भाई, कहाँ डिस्टर्ब हो रहा है? मोहित भाई स्पैमिंग मत करो दोस्त, है ना। देखिए ऐसा करिए कि आप भी हमारे छात्र हैं, सारे हमारे छात्र हैं, ऐसा हो कि किसी को भी दिक्कत ना हो, है ना। ऐसा हो कि किसी को भी जरा सा भी न, दिक्कत ना हो, ये चीज अगर करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक, सारे लोग पढ़िए आराम से। अच्छा देखो, वॉरियर डांस की बात करें तो भारत में दो वॉरियर डांस जो हैं ये बड़े फेमस हैं। एक वॉरियर डांस मैंने आपको पढ़ाया, उसका नाम बताओ क्या है। एक आपको मैंने वॉरियर डांस पढ़ाया जो कि सैनिकों का सैनिकों का डांस होता है, मणिपुर में किया जाता है, उसका नाम सब लोग बताइए क्या होता है, सब लोग बोलिए, आराम से बताइए। तो यार ये किया जाता है, ये होता है आपका कौन सा, इसको बोलते हैं थांगटा, मणिपुर में किया जाता है। एक होता है पादयानी। पादयानी कहां किया जाता है? देखो वॉरियर और वॉरियर, सोचो भारत में कहां पर, वो कौन सा राज्य है जहां पर वॉर से रिलेटेड, वॉर मतलब वॉर वगैरह सिखाया जाता हो या युद्ध कला सिखाई जाती हो सबसे ज्यादा, आज भी पॉपुलर है वो मार्शल आर्ट्स। केरला में मार्शल आर्ट सिखाई जाती है ना, जिसको कलारी पयट्टू बोलते हैं। इंडिया में जो केरला, केरला में शुरू हुआ था ये कलरी पयट्टू, कलरी पयट्टू ही मार्शल आर्ट है। फिर यहां के जो बुद्धिस्ट मॉन्क थे ये गए चाइना में और इन्होंने वहां जाकर के कलरी पयट्टू सिखाया, जो कि आज के टाइम पे मार्शल आर्ट बन चुका है। यहां पर वो कला एकदम लुप्त हो गई, वहां आ गई। तो एक डांस होता है बड़ा फेमस सा, अब आप लोग आंसर बताएंगे, अब इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा, अब आप इसका आंसर बताएंगे। बताइए ये इसका आंसर क्या होगा। आप बताइए पाद्यानी राज्य जो है, पाद्यानी डांस जो है वो किस राज्य से एसोसिएटेड है? शाबाश यार। जिया राजपूत, आप आने के बाद डेली एक काम करती हैं, मेरी एक छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है। आप में से कई सारे स्टूडेंट, देखो स्टडी लैब पे ना पहले फैकल्टीज अलग थी और पहले ये मैं देखता था, मैं कमेंट्स अक्सर देखता था, तो मैं देखता था जैसे ही आप लोग, मतलब आप लोग बहुत अच्छी बात है, दोस्ती होना बहुत अच्छी बात है, 20-25 लोग आते हैं, लेकिन अब आप समझो अगर आप क्लास में आते ही हर थोड़ी देर पे एक व्यक्ति आएगा, hello Neha, hi Pinky, hi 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 Radhe, तो अगर ऐसे चलेगा तो क्या होता है ना, बड़ा डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाता है, राइट। आप लोग क्या करो, जितने भी यहां पर घनिष्ठ मित्रता जिन लोगों में भी है, आप लोग एक सेपरेट व्हाट्सएप ग्रुप बना लो और उस पर आप लोग खूब बढ़िया से बतियाइए, राइट। पहले ये सब चलता था और मैं देखता था, लेकिन क्योंकि मैं यहां नहीं था इसलिए मैं उसको नहीं रोक पाता था।
मैं यहाँ पर चाहता हूँ एक प्रॉपर आपके, आपको मजे करना है ना मेरे संग करिए, आपको जितने मजे करने हैं, मैं आपको बोर नहीं होने दूँगा क्लास में, ये मेरी गारंटी है, बिल्कुल बोर नहीं होने दूँगा मैं आपको क्लास में, ये मेरी गारंटी है। लेकिन आपको जितने मजे करने हैं आपके लिए मैं मजे, आपस से मजे करने हैं तो आप करेंगे व्हाट्सएप ग्रुप बना करके, ठीक है। ये मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, ये सिर्फ एक सिंगल आउट करके किसी एक लर्नर को नहीं बोल रहा हूं, बहुत सारे लर्नर्स हैं जो हैं बहुत अच्छे, लेकिन थोड़ा सा <laughs> दिमाग जो है इधर उधर इधर उधर हर जगह जाता है उनका, थोड़ा सा फोकस हो जाइए। और क्लियर है? चलो सब लोग इस बात को ध्यान रखना, ये एक नहीं, ये सबके लिए है यार। ये देखिए मेरा यार, मैं सिलेक्शन एक बार में दिलवाना चाहता हूं, मैं आपसे ये नहीं चाहता कि आप दो साल तक यहीं पर पढ़ते रहें। मेरे लिए ये बहुत खराब बात है कि अगर मैं किसी लर्नर को दो साल के लिए अपने सामने देखूं ना, तो मेरे लिए ये बहुत खराब बात है कि मैंने क्या किया फिर उसके लिए, फिर उसने मेरा अपना टाइम जो मुझे दिया है उसका फायदा क्या हुआ फिर। इसीलिए मुझे एक एक लर्नर जो सीरियस लर्नर है, मेरे को एक बार में सिलेक्शन टारगेट करता हूं, इसलिए थोड़ा सा इन मामलों में थोड़ा सा स्ट्रिक्ट रहता हूं भाई। चलिए, ये केरला का राज्य है, एक खास बात बताता हूं आपको, पादयानी नाम देखो जरा, पादयानी। पादयानी में पद का मतलब क्या होता है? पद का मतलब होता है पैदल, पद का मतलब होता है पैदल, और यानी का मतलब होता है सेना। इसका मतलब ये डांस कौन करता होगा? वॉर के पहले ये, ये सेना का डांस होता था, इसको इसीलिए वॉर डांस बोला जाता है। याद हो गया? शाबाश यार, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो बिल्कुल सही बात है आपकी, पादयानी का मतलब हो गया आपका केरला हो गया। फिर एक और नृत्य हम लोग करते हैं, आइए आइए हम लोग नृत्य करते हैं। नृत्य करते करते हम लोग पहुँच गए, झूमने लगे नृत्य करते करते। तो झूमर नृत्य जो है ये कहां किया जाता है? देखिए आदमी कब घूमेगा, समझो आदमी कब घूमेगा। घूमर और झूमर ये दोनों अलग अलग नृत्य हैं। घूमर और झूमर ये दोनों अलग अलग नृत्य हैं। आपसे झूमर पूछा गया है, घूमर नहीं पूछा गया है। घूमर नृत्य जो है ये आपका हरियाणा और राजस्थान में होता है। घूमर जो आपका लहंगा पहन करके सर के ऊपर चार पाँच वो रख करके घूम घूंघट यहाँ तक होता है और फिर लेडीज करती है ऐसे घूमती हैं गोल गोल, ऐसा गोल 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 घूमती हैं, वो घूमर होता है। ये जो है ये झूमर है। झूमर का नाम मतलब झूमर का मतलब क्या है? झूमर का मतलब होता है झूमना। देखो यार दो अलग चीजें होती हैं, नाचना और झूमना अंतर है। नृत्य और झूमने में नृत्य किया जाता है। जब आप नृत्य करते हैं ना तो आपके हाथ जो है उसका एकदम फिक्स मूवमेंट होना चाहिए। अगर आपका हा, अगर हाथ ये है कथक में, अगर हाथ ये आना है तो वो ऐसे ही, वो ये नहीं कोई यहां रखा है, कोई यहां रखा है, किसी ने यहां मुंडी पर टांग लिया, नहीं, आपका यही होना चाहिए। तो नृत्य की हमेशा मुद्राएँ होती हैं, माने नृत्य थोड़ा स्ट्रिक्ट होता है इस मामले में कि उसके प्रॉपर सेट ऑफ रूल्स होते हैं और आपको वो फॉलो करना पड़ता है। लेकिन झूमता आदमी कब है? खुशी में झूमता है, जब वो बहुत अत्यंत खुश होता है। तो ये कब होता था झूमर? जब लोगों की बहुत अच्छी फसल होती थी, फसल कटाई बहुत अच्छी होती थी, एकदम सही सही फसल कट गई है, लग के कट गई, इतनी मेहनत पूरी सब वसूल हो रही है, तब झूमर नृत्य किया जाता था। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? At the time of harvesting या फिर फसल कटाई के समय पर झूमर नृत्य जो है इसको परफॉर्म किया जाता था। सारे लोगों को समझ आ रहा है बढ़िया से, शाबाश। फिर समझना अच्छा, यहां पर अब क्या होगा, ये इसमें करते क्या है, ये होता कैसे था जानते हैं?
ये बलूचिस्तान वगैरह में इसकी शुरुआत कैसे हुई थी झूमर नृत्य की? ये हरियाणा, ये पंजाब में होता है बेसिकली, पंजाब पाकिस्तान इस एरिया में होता है, क्योंकि सबसे ज्यादा फसल भी कहां पर होती थी? पंजाब में। अच्छा ये बताओ यार, पंजाब को पंजाब क्यों बोलते हैं? पंजाब को पंजाब क्यों बोलते हैं आप मुझे ये बताइएगा। Why Punjab is known as Punjab, क्यों बोलते हैं? आप बोलोगे पंजाब का मतलब the land of five rivers है। कितने लोग ऐसा बोल रहे हैं? ठीक है, कितने लोग बोल रहे हैं कि यार Punjab the land of five rivers है। देखो दोस्त पंजाब, लेकिन आज के टाइम पे देखो तो यहाँ तो खाली एक नदी है यार, अब पंजाब में तो और कोई नदी ही नहीं है, तो लैंड ऑफ फाइव रिवर्स का कंसेप्ट क्या है यार? हमें तो पांच नदी कहीं नहीं दिखती यार पंजाब में, फिर कैसे हो गया है? इसका कारण है दोस्त, होता क्या था पंजाब में पहले के समय पर क्या होता था, पंजाब पंजाब नहीं था, पंजाब में तीन राज्य आते थे। एक होता था आपका पंजाब, एक होता था आपका पंजाब, और दूसरा दूसरा राज्य कौन सा होता था आपका? हिमाचल प्रदेश। दूसरा राज्य होता था हिमाचल प्रदेश, और तीसरा राज्य होता था हरियाणा। फिर शाह कमीशन आया 1965 में, 1965 में शाह कमीशन आया और उसने पंजाब और हरियाणा को अलग कर दिया। आज के टाइम पे हरियाणा में एक भी नदी नहीं बहती है, ठीक, पंजाब में एक नदी बहती है। तो अभी क्या है इसी, अब आप समझ रहे हैं, मेन नदियां हिमाचल प्रदेश में से जाती हैं, सारी नदियां, रावी, ब्यास, सतलुज, ये सब हिमाचल प्रदेश से जाती हैं। तो बेसिकली इसीलिए बोलते थे इसको पुराने समय पर the land of five rivers. आज के टाइम पे लैंड ऑफ फाइव रिवर्स नहीं है ये। तो ये पंजाब जो ये बलूचिस्तान से लगा हुआ था, तो बलूचिस्तान में वैसे ही फसल बहुत कम होती है, डेजर्ट एरिया है, तो जब वहां फसल होती थी तो लोग नाच जाते थे वहां एकदम, इसीलिए झूमर एक फसल कटाई के समय का नृत्य होता है। ठीक है, शाबाश, आगे आते हैं। चलो भाई, चिराव नृत्य जो है यार ये किस राज्य में करा जाता है? चिराव नृत्य जो है ये किस राज्य में करा जाता है? चिराव नृत्य हम कहां पर करेंगे? देखिए इसमें क्या होता है, चिराव, चिराव जो है ये भी बड़ा प्यारा सी बात है। मिजोरम जानते हैं कहां पर है? मिजोरम जो है ये आपका कहां पर है? नागमणि तिजोरी, मिजोरम बिल्कुल कॉर्नर में है। यानी देखो ये नॉर्थ ईस्ट होता है, ये मान लो नॉर्थ ईस्ट है ना इस प्रकार से, तो यहां पर देखो ये क्या आ जाता है, ये आता है त्रिपुरा, ये होता है त्रिपुरा और ये होता है मिजोरम। याद कैसे रखोगे बताओ, याद कैसे रखोगे? याद ऐसे रखोगे आप, इंडिया का नॉर्थ ईस्ट में आप दिखा रहा हूं, तिजोरी से याद रखोगे, तिजोरी सबसे यहां तिजोरी का ती और जोरी का जो, तो ती जोरी माने तिजोरी, तो तिजोरी हो गया यानी त्रिपुरा और मिजोरम। अच्छा त्रिपुरा मिजोरम हो गया, तो तिजोरी में क्या डालोगे? नागमणि डालोगे, तिजोरी में नागमणि डालोगे, नागमणि ऊपर से डालोगे ना, तो ये क्या हो गया, ये हो गया नाग हो गया, माने नागालैंड हो गया, ये हो गया आपका नागालैंड हो गया। और मनी का मतलब क्या हो गया, ये साहब आपका मनी हो गया, माने ये मणिपुर हो गया। अब बताओ आपको सारी लोकेशन दिख गई एकदम आराम से बढ़िया से। तो ये हो गया आपका नागालैंड, ये हुआ मणिपुर, माने नागमणि और तिजोरी। तो ये जो लोकल मिजोरमी भाषा होती है वहां पर चिराव का मतलब जानते हैं क्या होता है? चिराव का मतलब होता है बांस, चिराव का मतलब होता है बांस।
अब होता क्या है, यहां पर जो पुरुष हैं ये लोग अपने हाथों में बांस पकड़ते हैं और जमीन के ऊपर लाठियां भांजते हैं। बांस से ऐसे जमीन के ऊपर एक ही ताल में एक ध्वनि निकालते हैं और जो लेडीज हैं वो इसी ध्वनि के ऊपर डांस करती हैं। इसको बोलते हैं क्या, चेराव नृत्य बोलते हैं। तो कौन से राज्य में होगा आप लोग बताएंगे आंसर सभी? शाबाश, कौन से राज्य में होगा? वेरी गुड यार। तो हमारा इसका राज्य कौन सा आ जाएगा, इसको बोलते हैं हम क्या चीज, हम चिराव, हम इसको बोलते हैं, कहां पर आ जाएगा, मिजोरम में आ जाएगा। सारे लोगों को बात अच्छे से क्लियर हुई है, बहुत बढ़िया से, शाबाश यार, वेरी गुड यार। तो हाँ हाँ एकदम, अरे नागमणि लेके ही मानेंगे, एकदम उठा लेंगे, लेकिन एग्जाम के बाद, पहले तब तक के लिए तो तब तक आपको नागमणि भी यहीं पड़े रहने देनी है, तिजोरी भी यहीं पड़े रहने देनी है, ताकि आप याद कर पाएं कि नागमणि और तिजोरी कहां पर है, भारत में एकदम ईस्टर्न कॉर्नर में है एकदम, ठीक है। शाबाश भाई, बहुत बढ़िया यार, वेरी गुड। आओ और आगे बढ़ते हैं यार, नेक्स्ट कहानी पर हम लोग आ रहे हैं। यहां पर आते हैं भाई, कौन से शास्त्रीय नृत्य की जानकारी उदयगिरी खंडगिरी की गुफाओं से मिलती है? कौन सा ऐसा डांस है जो कि हमको उदयगिरी खंडगिरी, ये कहानी ये हमको कहां पर मिलती है? कि उदयगिरी खंडगिरी हमको कहां मिलती है? आपको एक चीज बताऊं, इस बार भी ये सवाल आया था। होता क्या था यार, समझना, आ, जानते हैं जो खारवेल के राजा हैं थे, जो राजा खारवे खारवेल राजा थे, जो कि कलिंग देश के राजा हुआ करते थे खारवेल, तो यार उनको ना, उनको आ, स्त्रियों की सुंदरता बहुत भाती थी, उन्हें उन स्त्रियों की सुंदरता जो थी वो बहुत भाती थी। तो कई सारी उन्होंने देवदासी रखी हुई थी। देवदासी मतलब वो अक्सर वो सुंदर स्त्रियों का नृत्य देखने के बड़े शौकीन थे, वो मतलब थोड़ा रंगीन किस्म के व्यक्ति थे। तो जब उनके सामने ये ये अब बात ये आती थी भाई ओपन में नृत्य कैसे किया जाए, तो उदयगिरी खंडगिरी की जो गुफाएं हैं वहां पर राजा खारवेल के लिए जिस नृत्य की प्रस्तुति करी जाती थी उसी को बोला जाता है आज के टाइम पर ये शास्त्रीय नृत्य जो उदयगिरी खंडगिरी में यही वाला नृत्य किया जाता था। इसको नाम क्या है इसका, ओडिसी। जो आप ओडिसी सुनते हैं ना, तो ये उदयगिरी खंडगिरी की गुफाओं से आती है और इसका नाम है ओडिसी, इस नृत्य का नाम है ये। ठीक, चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। आप लोग कहां थे इतनी देर तक कि अब जानते हैं आप लोगों ने बहुत बड़ी क्लास मिस कर दी है, बहुत सारी। आ, थोड़ा सा आप लोग कोशिश ये करिए कि आप लोग और समय पर आइए। क्लास का टाइम क्या है, 9:30 AM, आप लोग 9:30 पर आ जाया करिए। साढ़े नाइन थर्टी ए एम पर आप लोग सभी लोग जो हैं वो प्रॉपर एकदम अवेलेबल हुआ करिए किस जगह पर, 9:30 AM पर। ये आपको ध्यान रखना है कि सुबह सुबह साढ़े नौ बजे मेरी क्लास यहां पर जो जीएस की होती है ये साढ़े नौ ए एम पर होती है। अब अगर मान लो आप 10 बजे आ रहे हो, पौने दस पे आ रहे हो, सवा दस पे आ रहे हो, तो स्टार्टिंग में इतनी प्यारी प्यारी चीजें थी वो सब आपने मिस कर दी है। चलिए अब मैं एक ओवरऑल रिवीजन लेने जा रहा हूं, बोलो तैयार हो सारे लोग? रिवीजन शुरू करें, आइए।
सुनील कुमार बस शांत हो जाइए, अब शांत हो जाइए, अब अब आ जाइए। चलिए अब हम लोग रिवीजन शुरू करें। अच्छा नहीं नहीं यार, एक काम और है अभी, एक, एक दो डांस तो अभी और है, अभी खत्म नहीं हुए, अभी यहाँ पर आएंगे। आ, इनमें से बताइए मोहिनी अट्टम जो डांस है यार वो किससे रिलेटेड है, कौन सी पर्टिकुलर ऐसी नृत्यांगना है जो कि मोहिनी अट्टम है। कोई बात नहीं, आप जिनके पास टाइम नहीं है वो जा सकते हैं, जिनके पास भी कहानी सुनने का टाइम नहीं है वो जा सकते हैं। आप किताब उठाइए, फिर जिन्हें कहानी नहीं सुननी है आप किताब उठाइए और आप रटना शुरू करिए और देखते हैं आप कहानी से जल्दी समझ जाते हैं या रट के ज्यादा जल्दी समझ जाते हैं, ये आपके ऊपर है। चलो तो which are the following is dance, dance and dancer is not related. यार इनमें sorry, which are the following dance dancer is not related to Mohini. अच्छा मोहिनी अट्टम से कौन सा डांस या डांस या डांसर नहीं रिलेटेड है। चलो देखो भाई एक काम करते हैं, आंसर कोई बताएगा ये कहां का है, ये किस जगह का है ये मोहिनी अट्टम? देखो मोहिनी अट्टम जो है किस जगह का, किस राज्य का है यार, ये भी केरला का है। आंसर आप लोगों के सही आ रहे हैं, शाबाश यार, बहुत अच्छी बात है। ये भी आपका केरला का नृत्य है। और मोहिनी अट्टम में क्या होता है, मोहिनी अट्टम जो नृत्य है इसमें होता क्या है अब आपको ये भी बता दे रहा हूं। इस डांस में मोहिनी का मतलब होता है, देखो मोहिनी माने मन मोहने वाली, यानी एक सुंदर स्त्री, ये होता है मोहिनी का मतलब। और अट्टम का मतलब होता है कि इस तरीके से आप थोड़े मतलब जो एक्ट्स होते हैं इसमें, ये आ, क्या बताऊं, मतलब ब्यूटी को और एनहांस करने वाले एक्ट्स होते हैं। आप इस तरीके से अपने हाथों की और अपने चेहरे की भाव भंगिमाएं आप इस तरीके से करती हैं कि आपके जो अट्रैक्शन है वो और ज्यादा बढ़ जाता है। इसी को बोलते हैं मोहिनी अट्टम। तो बाकी सारे भारती शिवाजी, रागिनी देवी, कनक राले या सितारा देवी, इनमें से सभी एसोसिएटेड हैं एक्सेप्ट फॉर सितारा देवी। तो आप बताइए सितारा देवी किससे हैं ये? ये सितारा देवी कथक की प्रसिद्ध नृत्यांगना है। ये कथक डांस करती हैं, ना कि ये मोहिनी अट्टम करती हैं। तो मोहिनी अट्टम का नाम वर्ड याद रहेगा ना, कहां से मोहिनी अट्टम आया है, शाबाश। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग आ रहे हैं यहां पर, सुनिएगा, अब एक रिवीजन कराने जा रहा हूं, सारे लोग तैयार हो जाओ। बताओ जल्दी से, एक रिवीजन करा रहा हूं, रैपिड रिवीजन। कथकली कहां का नृत्य है? कथकली डांस कहां से एसोसिएटेड है? कथकली नृत्य जो है वो किस जगह से एसोसिएटेड है? कथकली की अगर मैं बात करूंगा तो वो कहां से आ जाएगा यार, वो केरल राज्य से आ जाएगा कथकली। ठीक बात है, शाबाश। चलिए फिर ये बताइएगा, अच्छा कथकली हो गया, अब मुझे ये बताइए कथक कहां से एसोसिएटेड है? कथक राज्य, कथक कहां से होगा? कथकली हमने देख लिया केरल से है, कथक कहां से? यूपी से। जल्दी जल्दी करेंगे। गोतीपुआ डांस कहां पर है? सारे लोग आंसर करेंगे जल्दी से, जो लेट आया है उसको कुछ नहीं समझ में आएगा। साढ़े नौ एम क्लास होती है, शार्प टाइम पर आया करिए। जो लेट आया है उसके दिमाग से बाहर से बिल्कुल ऊपर से ऐसा राउंड बाउंस मार के जाएगा यार। तो हमारे पास आंसर यहां पर क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा हमारा, शाबाश, ये आ जाएगा हमारा गोतीपुआ नृत्य कहां से? उड़ीसा से है। फिर हम बात करेंगे थांगटा नृत्य कहां से है? थांगटा नृत्य किस जगह से है?
थांगटा नृत्य किस जगह से आ जाएगा? भाई थांगटा आ जाएगा, मणिपुरी से आ जाएगा। फिर बताइए पाद्यानी कहां से आएगा? पाद्यानी डांस कहां का है? पाद्यानी नृत्य जो है वो कहां का है? पाद्यानी का मतलब क्या होता है? पैदल सेना, यानी ये एक वॉरियर डांस है। ये कहां से आ जाएगा? ये केरला से आ जाएगा, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूं राउफ नृत्य जो है, राउफ कहां से है? जहां महिलाएं पंक्तियां बना करके डांस करती हैं, तो इसको क्या बोलेंगे? राउफ नृत्य किस जगह से आएगा? राउफ आ जाएगा आपका जम्मू कश्मीर से आ जाएगा। शाबाश यार, आप लोग के आंसर बहुत अच्छे चल रहे हैं, इट्स वंडरफुल। फिर ये बताओ याक नृत्य जो है, याक जो कि एक मुखौटा नृत्य होता है, ये किस धर्म से संबंधित है और किस राज्य में किया जाता है? <clears throat> याक नृत्य जो है ये किस धर्म से संबंधित है और किस राज्य में किया जाता है? तो याक नृत्य किस धर्म से संबंधित है और किस राज्य में किया जाता है? यह नृत्य जो है ये मेरा होता है बुद्ध धर्म से संबंधित है। और कौन से राज्य में किया जाता है? इस नृत्य को परफॉर्म किया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है जी, शाबाश यार, वेरी गुड भाई, बहुत अच्छी बात है। चलो आगे बढ़ा जाए, नाइस। अब अच्छा, और धन समृद्धि के लिए माना जाता है इसको। फिर ये बताइएगा रियांग जनजाति जो है, जो लक्ष्मी पूजा के लिए एक पूजा नृत्य करती है रियांग जनजाति, तो रियांग जनजाति कौन सा नृत्य करती है लक्ष्मी पूजा के लिए? लक्ष्मी पूजा के लिए रियांग जनजाति कौन सा नृत्य करती है? रियांग जनजाति होजगिरी का नृत्य करती है इस इसके लिए वो होजगिरी का नृत्य करती है, लक्ष्मी पूजा के लिए करती है, यहाँ की महिलाएं करती हैं। चलिए फिर बताइएगा, अच्छा छापेली किसका नृत्य है? छापेली, छापेली ये याद रखिएगा, जहां देवता आते हैं वहां से रिलेटेड है ये। देवता आते हैं तो पूरा पहाड़ी एरिया छप जाता है, काहे से? उनके आगोश में छप जाता है पूरा का पूरा एरिया। तो ये कहां पर आ जाएगा? ये उत्तराखंड में आ जाएगा, छापेली नृत्य आ जाएगा उत्तराखंड में। शाबाश, चलिए बढ़िया बात है। फिर बताइएगा कुचिपुड़ी कहां से रिलेटेड है? कुचिपुड़ी नृत्य जो है ये किस राज्य से एसोसिएटेड है? कुचिपुड़ी नृत्य हमारा आ जाएगा, वेरी गुड यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया यार। कुचिपुड़ी नृत्य हमारा आ जाता है आंध्र प्रदेश से आता है। ब्रिलियंट बात है, एकदम बहुत अच्छी बात है और आप लोगों ने बहुत बढ़िया तरीके से किया है। पाद्यानी भी आप लोग बता चुके हैं। झूमर नृत्य जो है वो किस समय परफॉर्म किया जाता है? अरे जिया राजपूत, अब आपको ना, रुकिए भाई, अब हमको टाटा बाय बाय करना पड़ेगा आपसे। हो गया टाटा बाय बाय, जिया राजपूत से टाटा बाय बाय हो गया है। समझाने के बाद भी अगर आप नहीं मान रहे हैं तो फिर मेरे पास कोई और चारा नहीं बचता है। अगर आप good good morning, good afternoon, good evening आपको करनी है, डिस्टर्बेंस बहुत क्रिएट होता है फिर। चलिए तो यार यहां पर हम बात करेंगे यार, हमारे पास आंसर इसका क्या आ जाएगा? The correct answer will be this one. क्या पूछ रहे देखो, दिमाग से उतर जाता है, फिर फोकस टूट जाता है यार, बहुत फोकस में पढ़ाता हूं मैं हमेशा। हाँ, फसल के टाइम पर, हार्वेस्ट के टाइम पर यह करा जाता है। शाबाश, चलो बहुत बढ़िया बात है, वेरी गुड। तो यार आप लोगों का जो एमटीएस का पेपर चल रहा है, एमटीएस में ये सारी बातें आपकी एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। अब बात आती है कि आपको इसकी जो पीडीएफ चाहिए तो वो पीडीएफ कहां पर रहेगी, कैसे रहेगी। सुनो, पहली चीज तो मैं आपको ये बता दूं कि मेरा देखिए जो सुबह सिक्स थर्टी ए एम का करंट अफेयर, अभी आप लोगों ने कितने लोगों ने अभी भी नहीं अटेंड किया है? देखिए हमारे दो चैनल्स हैं, पहले मैं आपको बता दूं, इवेंचुअली अब धीमे धीमे जल्दी ही, इनफैक्ट दो तीन दिन में ही लैब पे जितने भी एग्जाम आपके सेंट्रल गवर्नमेंट कराती है, सेंट्रल गवर्नमेंट आपके जितने भी एग्जाम कराती है वो सारे शिफ्ट होंगे लैब के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल एसएससी हो गया, ध्यान से सुनना, आपका एसएससी हो गया, एसएससी के जितने भी एग्जाम है, चाहे वो एमटीएस हो, चाहे वो सीएचएसएल हो, चाहे वो जीडी हो, जितने भी पेपर हैं ये सारे शिफ्ट होंगे आपके लैब पर होंगे। ये ये सेंट्रल के एग्जाम, एसएससी हो गया, रेलवे के एग्जाम जो भी हो गए, रेलवे ग्रुप डी से लेके जो भी एग्जाम है यार, ये सारे के सारे आएंगे लैब के ऊपर शिफ्ट होंगे सारे। क्योंकि लैब हमारा जो मेन, ये लैब हमारा मेन चैनल है, ये हमारा सेंट्रल चैनल है सेंट्रल एग्जाम्स के लिए। स्टडी लैब की, और ये आपका दिल्ली पुलिस वाला जो भी एसएससी ये भी कराती है, दिल्ली पुलिस भी एसएससी कराती है। और स्टडी लैब जो है हमारा, ये क्या है यार, जितने भी हमारे स्टेट राज्य के जितने भी पेपर होते हैं, यानी जैसे मान लीजिए यूपी पुलिस हो गया, एमपी पुलिस हो गया, बिहार पुलिस हो गया, माने कोई भी राज्य का जो पुलिस है, लेखपाल हो गया, लेखपाल हो गया, तो ये जितने भी पेपर्स हैं ये हमारे आएगा, ये स्टडी लैब पर आएगा। बात समझ गए आप लोग? ठीक है, हाँ जी ईशान, यस। तो ये दो चीजें हैं, क्लियर, बढ़िया से, all right, thank you S. चलो एकदम बढ़िया से। तो अच्छा, गोवा में जो डांस किया जाता है वो आ, हिंदू और ईसाई ये दोनों लोग मिल करके इस नृत्य को परफॉर्म करते हैं जो गोवा में दिया जाता है। आप में से कोई जानता है इसका नाम क्या है? गोवा में नृत्य करा जाता है जिसमें हिंदूज एंड क्रिश्चियंस दोनों लोग मिल करके करते हैं, उसका नाम क्या है? उसको बोलते हैं जागौर बोलते हैं। हिंदूज एंड क्रिश्चियंस मिल करके गोवा में एक डांस करते हैं, उसको जागौर बोला जाता है। तो आप लोग समझना जरा, हाँ, करंट अफेयर्स की क्लास आप एमटीएस के लिए जरूर ले सकते हो और हर एक व्यक्ति को लेना चाहिए। आपको डिट्टो लिखा हुआ मिलेगा, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं आपको डिट्टो मिलेगा। आपको सुबह के करंट अफेयर्स क्लास जो चलती है आपको डिट्टो सेम मिलेगा आपके एग्जाम के पेपर में। ये सुबह सुबह लैब पर होती है यार, ये सिक्स थर्टी ए एम पर होती है, ध्यान से सुनो यार, सिक्स थर्टी ए एम पर होती है ये वाली क्लास जो कि हम करंट अफेयर्स की क्लास लेते हैं। एक बार मैं आपको पूरा शेड्यूल बता दे रहा हूं बस, ठीक है। अभी यहां की क्लास हमारी खत्म हुई, अब आज की हमारी देखो पहले, और मैं कहां पर पीडीएफ मिलता है, क्या होता है, कहां पर कैसा चलता है, मैं आपको सारी बातें बता दे रहा हूं, एक बार में अच्छे से ध्यान से सुन लेना। देखिएगा, तो हमारा एक है लैब। लैब पर हमारा क्या है, जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम्स हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी एग्जाम्स हैं ये सारे चलेंगे आपके यहां पर लैब पर। जैसे आपके एसएससी हो गया, दिल्ली पुलिस हो गया, SSC MTS हो गया, SSC MTS हो गया, अभी सीपीओ आने वाला है, सीपीओ हो गया, सीएचएसएल हो गया, ये जितने भी एग्जाम है, ये दिल्ली पुलिस हो गया, ये सारे हमारे चलते हैं इसके ऊपर, रेलवे हो गया, ये सारे के सारे एग्जाम्स जो हैं यार ये चलते हैं हमारे कहां पर, ये लैब पर चलते हैं। All these exams are there on lab, सभी के सभी लैब पर चलते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स। क्योंकि देखो सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स का पैटर्न एक जैसा होता है, स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम का पैटर्न सेंट्रल गवर्नमेंट पैटर्न से अलग होता है। एक ही एग्जाम में अगर मैं कहूं यार ये भी हो जाएगा, यूपी पुलिस भी हो जाएगा, फलाना। इनका pattern question asking syllabus same है बट क्वेश्चन आस्किंग पैटर्न इनका डिफरेंट होता है। और उसके बाद अगर मैं बात करूं स्टडी लैब जो है हमारा, ये यहां पर क्या रहेगा, यहां पर आपके जितने भी राज्य से रिलेटेड जितने भी स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो हरियाणा का हो, चाहे वो बिहार का हो, चाहे वो यूपी का हो, कोई भी जो भी आपकी स्टेट गवर्नमेंट है। अरे एक मिनट भाई, स्पैमिंग मत करो भाई, सुन लो पहले बात को सही से, स्पैमिंग मत करो। लाइक करने के लिए क्यों बोलूं ये बताइए आपको। अगर लाइक किस लिए होता है जानते हैं? आपको पसंद आया तो आप लाइक करते हैं। मैं जबरदस्ती गर्दन पकड़ के ओ, ओ, छोड़, लाइक करके जाएगा कोई, बिना लाइक करे कोई जाएगा नहीं, तुरंत शेयर करो। अरे क्यों करो भाई? आपको अगर पसंद आ रहा है, आपको लग रहा है यार कि हाँ ये जानकारी अच्छी थी, मुझे अपने आगे के एग्जाम में काम आ सकती है, तो मैं इसको अपने पास रख लेता हूं, तो आप इसको लाइक करके अपने पास रखेंगे। आपको लग रहा है यार ये तो यार मैं अपने दोस्त, मेरे दोस्त ने मेरी बहुत मदद करी है यार, हर एग्जाम में वो मुझे मेरी मदद करता था और आज मुझे बहुत अच्छा मटीरियल मिला है, मैं अपने दोस्त के संग में यार अपने दोस्त को भी ये क्लास देता हूं ताकि उसका भी भला होगा यार, और हम दोनों लोग लाइफ में राइज करेंगे, तो आप शेयर करेंगे। यानी मेन चीज तो सब कंटेंट के ऊपर डिपेंड करती है। आदमी को कंटेंट ऐसा होना चाहिए ना, आदमी खुद मजबूर हो जाए करने के लिए। जबरदस्ती गर्दन पकड़वा के लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, कोई सेंस नहीं बनता इन बातों का। चलिए अच्छा, तो स्टडी लैब पे क्या होता है, ये स्टेट रिलेटेड एग्जाम्स होते हैं। ये स्टेट रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स होते हैं ये आपके इस जगह पर हम यहां पर करते हैं इनको। तो जितना भी आपका पेट है, यूपी ट्रिपल एससी पेट, कितने लोगों ने भरा हुआ है अभी इस समय बताना, आप में से कितने बच्चों ने यूपी ट्रिपल एससी पेट भरा हुआ है? आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हो, आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हो, आप यूपी पुलिस हो गया, यूपी ट्रिपल एससी पेट हो गया, आपका लेखपाल हो गया, तो इन सब की तैयारी आप में से कितने बच्चे कर रहे हैं अभी? ये UP triple SC PET, UP police, लेखपाल, कितने लोग कर रहे हैं इनकी तैयारी? बस यार, तो इनका जो भी तैयारी है यार, ये सारी तैयारियां हम यहां पर करेंगे। आपको अच्छे से डिस्टिंक्शन समझ आ गया तो जो लैब का हमारा चैनल है उसको जाकर के आप वहां सब्सक्राइब कर लीजिए। लैब का जो लिंक है ये मैं अभी डाल दे रहा हूं, आप सारे लोग अभी लैब को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो एमटीएस वगैरह है इन सब का यार सुबह सुबह जो करंट अफेयर धाकड़ तैयारी होती है यार, वो बिल्कुल ही धाकड़ चीज होती है। तो क्योंकि एग्जाम मतलब अभी पढ़ाया चार दिन पहले और अभी एग्जाम में रखा हुआ है, ये सीन होता है वहां पर। और हुआ भी है, अगर आप पीछे के पेपर उठाइए और हमारा करंट अफेयर देखिए जाकर आपको मिलेगा अरे यार यही तो हम छोड़ के आ रहे हैं, ये तो यार गुरुजी बताए थे यार चार दिन पहले ही। ये चीजें स्टैटिक जीके भी हम उसमें करते हैं। सुबह साढ़े छह पे होता है, यहां पर होता है मॉर्निंग सिक्स थर्टी एम पर होता है करंट अफेयर्स। इसको कोई मत छोड़ा करो यार, बड़ा प्यारा, यहाँ बच्चे भी बड़े प्यारे, सारे बच्चे तो खैर सारे प्यारे होते हैं। सिक्स थर्टी एम पर होता है और नो वन लीव्स दिस, कोई भी बच्चा इसको छोड़ता ही नहीं है, क्योंकि ये खुद में बड़ा प्यारा सा लेक्चर होता है ये। इसके बाद आपको करंट अफेयर्स को ना रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप करंट अफेयर आपको क्लास का क्लास में याद करवा दूंगा उसी टाइम पर ही। मैं लैब का लिंक दे दे रहा हूं, कोर्स के बारे में मैं अभी बता दे रहा हूं। पहले आप चैनल्स चैनल्स की जो हमारी मेन चीज है दोस्त, एक एक करके एक एक करके अपने को पढ़ाई करनी है बहुत आराम से और बहुत स्ट्रीमलाइन मैनर में। स्ट्रीमलाइन करेंगे हम हंड्रेड परसेंट हम सफल होंगे, होना ही होना है, मतलब कोई दो राय नहीं है हमारे पास में। रुकिएगा, मैं आपको पहले लैब का लिंक दे दे रहा हूं। देखो जी, ये आ गया आपका लैब, और यहां पर मैं इसका लिंक पिन कर रहा हूं। लो जी, ये लिंक पिन हो गया। नहीं, अनअकैडमी में नहीं है यार। लक्ष्मण, कैसा लगा आपको मॉर्निंग क्लास करके?
लक्ष्मण, कैसा लगा आपको ये बताइए, और जब से आपने लेना शुरू करा है आपको कैसा लगा मुझे ये बताओ। तो चलो मैंने लैब का लिंक पिन कर दिया है, सब लोग जाकर के पहले तो लैब को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। सारा सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम और बेहतरीन तैयारी रहती है यार, यहां पर हम सारा सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम कराएंगे। ये सिक्स थर्टी ए एम पर ये लेक्चर होता है और स्टेट इसके ऊपर होता है, और इसी चैनल के ऊपर हमारा सिक्स थर्टी ए एम पर करंट अफेयर होता है। अब जितने भी लोग ऐसे हैं यार जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स में या स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम में जो भी आप लोग पेड कोर्सेज, कंप्लीट कोर्सेज, आपको ये कि यार मेरे को छह महीने आठ महीने के अंदर एग्जाम निकालना है, मुझे नहीं दो दो साल नहीं देने हैं, मुझे इधर उधर नहीं करना है, तो बहुत ही मिनिमम फीस के ऊपर हमने कोर्सेज भी लॉन्च करे हुए हैं, मिनिमल फीस के ऊपर, जिसमें कोई भी व्यक्ति एक फोकस रूप में आकर के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर सकता है। और अगर वो सिंसियर है, उसी में हम असाइनमेंट भी देते हैं, क्लास नोट्स भी देते हैं, लेक्चर्स भी देते हैं। वो लेक्चर लाइव होते हैं सारे के सारे और साथ में एक साल के लिए रिकॉर्डेड भी रहते हैं। और कोई भी लेक्चर यूट्यूब वाला नहीं होता है कि यूट्यूब लेक्चर ही वहां चल रहा है, यूट्यूब बिल्कुल अलग होता है, पेड लेक्चर्स बिल्कुल अलग होते हैं। उसमें असाइनमेंट्स, क्लास नोट्स, सारी चीजें होती हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, एग्जाम में कौन से क्वेश्चन आएंगे, कौन कौन से मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है, ये सारे, ये डिस्कशन चलता है। तो वो मैं यहां पर नंबर लिख दे रहा हूं, आप लोग इस नंबर पे व्हाट्सएप नंबर है, कॉल मत करिएगा क्योंकि कॉल उठ नहीं पाएगी दोस्त, कॉलिंग फ्लो बहुत ज्यादा रहता है, इसलिए हमने पूरा चैट हम व्हाट्सएप पे ही शिफ्ट कर रहे हैं, आपको टीम कॉल कर लेगी। ये व्हाट्सएप नंबर है, आप इसके ऊपर इंक्वायरी कर सकते हो, eight nine four double eight zero eight four three eight, zero eight four three eight, ये यार व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है, eight nine four double eight zero eight four four three eight, ये व्हाट्सएप सपोर्ट का नंबर है। आप इसके ऊपर कॉल, आप इसके ऊपर मैसेज कर देंगे और आपको सब मिल जाएगा, ठीक है। एसएससी जीडी का पेड बैच, जीडी से रिलेटेड जो भी चीजें हैं आप इस नंबर पे पूछ लीजिए, आपको एक एक चीज के बारे में आपको प्रॉपर पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि जीडी के लिए कौन सी क्लास करनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, हर एक चीज आपको मिल जाएगी पूरी तरीके से इसी के ऊपर, ठीक है। और एक भी अगर आप हमारे किसी भी पेड बैच में हैं तो फिर आपको यूट्यूब पे कुछ नहीं पढ़ना है, क्योंकि एक एक तैयारी हम उसी के अंदर कराते हैं। क्लास नोट से लेके असाइनमेंट से लेके हर क्लास के बाद असाइनमेंट, और जो उस क्लास में पढ़ाया गया सिर्फ वही वाला असाइनमेंट, ये सब चीजें वो आपको, आप इस नंबर पे आप मैसेज करिएगा, व्हाट्सएप करिएगा, आपको पूरी इंफॉर्मेशन हमारी टीम जो है वो दे देगी, ठीक है। चलो मेरा टाइम साढ़े नौ है, लेट मत हुआ करो, ठीक आप नाइन थर्टी ए एम पर आ जाया करिए और क्लास को तुरंत से हम लोग शुरू करेंगे, ठीक। चलिए बहुत अच्छा लगा आप लोगों के संग क्लास करके, बहुत मजा आया। और अब हम लोग मुलाकात करेंगे अपनी कल की कक्षा में, आप लोगों की रीजनिंग की क्लास शुरू हो रही है, ठीक है। एनीथिंग, चाहे आप पेट की कर रहे हो, चाहे आप किसी की भी बात कर रहे हो, सुनिएगा, चाहे आप पेट की परीक्षा कर रहे हो, चाहे आप किसी चीज की भी परीक्षा कर रहे हो, आपको यहां पर इस नंबर पे बता दीजिए, आपको जिसका भी कोर्स लेना हो आपको टीम गाइड कर देगी कि आपको क्या करना चाहिए आपको, ठीक है। चलो बाय।